नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली में आप सबका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेचा आप सबका हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। चमेली के द्वारा हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि हिंदी से जुड़े साहित्यकार, कवि, ऐसे काफ़ी सेलिब्रेटेड लोगों से आपसे मिलाने की हमारी हमेशा कोशिश रहती है। ज़्यादातर यह देखा गया है कि हिंदी से जुड़े लोग या तो हिंदी परिवार में पैदा होते हैं या उनकी परवरिश, पढ़ाई लिखाई, उनकी बोलचाल, मातृभाषा ज़्यादा करके हिंदी होती है। ऐसा बहुत कम देखा गया है जो बहुत ही दिल से हिंदी से प्रेम करते हैं, हिंदी से जुड़े रहते हैं। एक तेलुगु परिवार में पैदा हुए, आंध्र प्रदेश के एक छोटे से गांव में पैदा हुए, एक बहुत ही फेमस, एक बहुत ही पब्लिश्ड हमारे जो कवि साहित्यकार आज हमारे साथ इस स्टूडियो में मौजूद हैं। बहुत ही खुशी की बात है कि एक तेलुगु परिवार में पैदा होने के बावजूद उनकी जो पढ़ाई लिखाई, उनका कामकाज सारा कुछ छत्तीसगढ़ में रहा है। हिंदी से वे बहुत क्लोजली जुड़े रहे हैं। आ, कई गीत, नवगीत, कहानियाँ, दोहे, आ, मैंने सुना है गज़ल भी लिखे हैं उन्होंने। तो आज के एपिसोड में बहुत मज़ा आने वाला है। मैं बहुत ही हार्दिक अभिनंदन करना चाहती हूँ सत्यप्रसन्ना राव जी का। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार पूनम जी।
नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के स्टूडियो में।
धन्यवाद। धन्यवाद।
आ, बहुत खुशी हो रही है कि आप तेलुगु भाषी होने के बावजूद भी हिंदी के साथ इतनी क्लोजली आप जुड़े रहे हैं। छत्तीसगढ़ में आप नौकरी करते थे कई साल, आपकी पढ़ाई लिखाई, आपकी परवरिश सारी वहीं हुई है। तो आपकी ये जो साहित्य की जर्नी है, आपकी ये जो कविताएं, गीत, नवगीत लिखने की ये जो जर्नी रही है, आपका ये जो सफ़र रहा है, ये कैसे शुरू हुआ? आपके घर से या आपके स्कूल से या आपके आसपास के वातावरण से?
जी, तो दरअसल ऐसा है पूनम जी कि जैसा अभी आपने बताया कि मेरी पैदाइश निश्चित रूप से आंध्र प्रदेश के एक छोटे से गांव मंदसा, श्रीकाकुलम ज़िले में एक मंदसा करके बहुत छोटा सा गांव है, वहाँ मेरी पैदाइश हुई थी।
जी।
मेरे पिताश्री जो थे वे छत्तीसगढ़ में जो कोल माइंस हैं वहाँ वो सर्विस करते थे।
जी। अच्छा।
तो मेरी पैदाइश के बाद कुछ चार पाँच या छः महीने के बाद मुझे वहाँ से छत्तीसगढ़ ले आया गया और तब से मैं छत्तीसगढ़ में ही हूँ।
जी। अच्छा।
तो मेरी स्कूलिंग, प्रारंभिक शिक्षा, बाद में कॉलेज, नौकरी, ये सारा कुछ जो है वो छत्तीसगढ़ में ही हुआ।
जी। अच्छा।
लेकिन इससे का अर्थ ये नहीं था कि तेलुगु से मेरा नाता छूट गया था या तेलुगु से मैं दूर हो गया था। घर में तेलुगु बोल बहुत अच्छे से बोली जाती थी और निश्चित रूप से मैंने कंपलसरीली बोली जाती थी, तो उसके कारण तेलुगु से भी मेरा उतना ही अटैचमेंट, उतना ही लगाव बना रहा।
अच्छा। अच्छा।
मैं तेलुगु बहुत अच्छे तरह से लिख लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ, बोल तो लेता ही हूँ, तो वहाँ तक भी है।
अच्छा। जी। जी।
तो तेलुगु से मेरा नाता नहीं छूटा है।
जी।
अगर ऐसे इसको मैं इस तरीके से कहूँ कि तेलुगु अगर मेरे लिए देवकी है तो हिंदी मेरे लिए यशोदा है।
जी। <laughs> How sweet.
उस हिंदी ने मुझे पाला पोसा बड़ा किया है, मुझे मेरी नौकरी हिंदी के कारण ही लगी है।
जी।
तो इस वजह से मैं कह सकता हूँ कि हिंदी मेरे लिए यशोदा की तरह है और तेलुगु मेरे लिए माँ देवकी की तरह है। मैं दोनों के लिए समान रूप से मतलब दोनों की उपासना करता हूँ, दोनों की पूजा करता हूँ।
जी। जी।
तो इस हिसाब से अब जहाँ तक लेखन की बात आई तो शायद मैं जब कक्षा दसवीं में था तो उस समय एक स्कूल, अंतर स्कूल प्रतियोगिता आयोजित की गई थी जिसमें कि काव्य पाठ करना था, स्वरचित काव्य पाठ करना था।
अच्छा।
तो चूंकि मेरी हिंदी अच्छी थी तो मेरे हिंदी के शिक्षक ने मुझसे कहा था कि तुमको कविता पढ़नी है।
जी।
मैंने कहा ठीक है, पढ़, किसकी कविता पढ़नी है सर, आप ही बता दीजिए, आपकी पढ़नी है या किसी और कवि की। नहीं नहीं, बोले तुमको लिखना भी है और पढ़ना भी है बोले।
अच्छा।
तो दैट वाज द फर्स्ट मैंने एपिसोड जहाँ से मेरा काव्य लेखन प्रारंभ।
जी।
वो तुकबंदी ही थी ऑफ कोर्स उस समय।
<laughs> जी।
निश्चित रूप से उस समय कविता के बारे में उसका आबा सादा कुछ भी नहीं आता था, पता नहीं होता था। तो एक तुकबंदी के तौर पे एक जो रचना प्रस्तुत कर दी थी, तो वहाँ से प्रारंभ हुआ एक्चुअली लिखना।
जी। जी।
फिर धीरे धीरे कॉलेज में आए तो वहाँ थोड़ा सा कंपटीशन और बढ़ा, कुछ और अच्छे लोग भी वहाँ हमसे जुड़े जो लिखते थे, तो उनके साथ थोड़ा सा कंपटीशन के भाव से फिर लिखना चालू हुआ कि यार वो लिखता है तो मैं क्यों नहीं लिख सकता, या वो उतना अच्छा पढ़ रहा है तो मैं भी शायद इससे अच्छा लिख के पढ़ सकता हूँ।
जी। अच्छा। जी। जी। अच्छा। जी।
तो वहाँ से थोड़ा थोड़ा करके लेखन चालू हुआ। लेकिन सही मायने में अगर गंभीरता से लेखन की ओर अगर मैं प्रवृत्त हुआ तो वो मैं नौकरी में आने के बाद हुआ था।
अच्छा।
That was in the year 1972, जब मेरी पहली नौकरी छत्तीसगढ़ विद्युत मंडल में बतौर जूनियर इंजीनियर लगी थी।
अच्छा। जी।
मैं बेसिकली मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, तो वहाँ पर मेरी नौकरी बतौर जूनियर इंजीनियर लगी थी।
अच्छा। <laughs>
तो वहाँ एक वातावरण मिला, उस परिवेश में बहुत अच्छे साहित्यकार थे वहाँ पे, वरिष्ठ भी कनिष्ठ भी, और जो अभी लिखना प्रारंभ कर रहे थे वो भी।
जी। अच्छा।
तो एक गोष्ठियाँ हुआ करती थी, मासिक गोष्ठियाँ हुआ करती थी जिनमें जाया करता था मैं।
जी।
तो वहाँ लोगों को देखता था कि बहुत अच्छी तरह से मतलब लोग कविताएं लिख रहे हैं, गज़ल पढ़ रहे हैं, दोहे कहते हैं। तो मेरी प्रवृत्ति धीरे धीरे जागृत हुई। इसके पहले ये होता था कि मैं गद्य बहुत पढ़ता था, पुस्तकें बहुत पढ़ता था।
अच्छा।
मैंने रविन्द्रनाथ को पढ़ा, बंकिम चंद्र को पढ़ा, शरद चंद्र को पढ़ा, प्रेमचंद जी को पढ़ा, आ, फिर इधर कविताओं में सुमित्रा नंदन पंत को पढ़ा, दिनकर जी को पढ़ा, महादेवी वर्मा जी को, सूर्यकांत निराला जी को, तो पढ़ता तो था, बहुत पढ़ता था।
अच्छा। अच्छा।
उस हो सकता है वही बीज रूप में रह गया हो मेरे मन में कि जब इतने अच्छे अच्छे तरह की रचनाएं आ सकती हैं, बोल कहा जा सकता है, अपनी कथा अपने आप को अभिव्यक्त किया जा सकता है, तो क्यों ना मैं भी प्रयास करके देखूं इसको।
जी। जी।
तो ऐसे करके धीरे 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 वो यात्रा आगे बढ़ती गई, बढ़ती गई, स्टेशन दर स्टेशन, और अभी भी अनवरत चल रही है और ये अंतिम सांस तक अब चलती ही रहेगी।
जी। और अभी भी चल रही है। <laughs> Very nice. ये एक बहुत ही अपने आप में सराहनीय बात है कि अपने वातावरण से एक तो आप किताबें भी बहुत पढ़ते थे। ये शायद आज की जनरेशन में बहुत लैकिंग है कि हम किताबें कम और सोशल मीडिया पे, फ़ोनों पे ज़्यादा हम बिज़ी रहते हैं।
जी हाँ,
बट ये आज की जनरेशन के लिए एक बहुत ही खूबसूरत सा मैसेज है कि जितना इंस्पिरेशन, जितना बुक से, किताबों से आपको मिल सकता है और ऐसा इंस्पिरेशन शायद ही आपको कहीं मिले।
बुक्स से मिल सकता है। एग्जैक्टली, सही बात,
देखिए, किताबें पढ़ने से आज हमारे साथ सत्यप्रसन्ना जी कितनी सारी नई रचनाओं के साथ आपसे बात करने के लिए आए हैं। तो books are man's best friends.
निश्चित, Of course, of course, इसमें कोई संदेह नहीं है कि किताबों से बढ़कर कोई मित्र नहीं।
<laughs> जी जी। एंड एक अलग ही दुनिया होती है, आप उसमें बिल्कुल खो जाते हैं और तो ऐसी भी दुनिया शायद आपने अपने लिए बनाई है।
बिल्कुल अलग, बिल्कुल अलग दुनिया हो।
बट अगेन बहुत सराहनीय है कि नौकरी के साथ साथ घर गृहस्थी संभालते हुए आप काफ़ी मतलब सीनियर पोजीशन में रहे हैं, मैकेनिकल इंजीनियर रहे हैं, अ, उसके साथ साथ आपने कविताएं भी लिखी, किताबें भी पढ़ी, घर गृहस्थी भी संभाला, नौकरी भी करी। तो ये सब आपने कैसे मैनेज किया? अपने पैशन को आपने कैसे ज़िंदा रखा?
जी, वो जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया कि वो जो परिवेश मुझे उस समय मिला था, तो उस परिवेश में वहाँ कई साहित्यिक संस्थाएं थीं।
जी।
जिस शहर कोरबा शहर में मैं सर्विस करता था, कोरबा छत्तीसगढ़ राज्य का एक सबसे बड़ा पावर हब है और आज, आज की तारीख में अभी भी वो हिंदुस्तान का एक सबसे बड़ा पावर हब है, जहाँ एनटीपीसी, छत्तीसगढ़ विद्युत मंडल और दुनिया प्राइवेट पावर स्टेशन बहुत सारे हैं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो इस प्रकार से कहा जाए कि एक मिनी भारत है वो कोरबा, अपने आप में एक मिनी भारत है।
अच्छा। अच्छा। जी।
तो वहाँ पर तरह तरह की रुचि के लोग हैं, तो उनमें से साहित्यिक अभिरुचि की भी बहुत बड़ी संख्या है लोगों की जो साहित्यिक अभिरुचि रखते हैं।
जी। अच्छा।
तो उन्होंने अलग अलग अपनी संस्थाएं बनाई हुई हैं, अलग अलग साहित्य समितियां बनाई हुई हैं और मुझे बुलाया जाता था उनमें शामिल होने के लिए, क्योंकि थोड़ा सा बहुत लोगों को पता चलता था कि भाई ये बंदा लिखता है तो <laughs> बुला लिया जाए।
जी। अच्छा। जी, जी, जी।
तो इस प्रकार से उन गोष्ठियों में जाना शुरू हुआ और गोष्ठियों में कविताएं पढ़ना प्रारंभ हुआ।
हाँ।
तो भाई अब अगली गोष्ठी किसके यहाँ होनी, अच्छा उसके यहाँ होनी, तो कविता लिख के लेके जाना है।
अच्छा।
तो फिर अब वो तो एक मैंने मजबूरी थी कि अब लिख के ही जाना है, अगली गोष्ठी में पढ़ना है करके।
<chuckles> जी।
तो फिर प्रयास करके, चाहे समय मिले नहीं मिले, जैसे भी हो, प्रयास किया जाता था कि कविता ज़रूर लिखी जाए।
जी।
तो इस तरीके से वो नौकरी के साथ साथ घर गृहस्थी के साथ साथ जितना समय मिलता था उसमें ही ऑफिस में बैठ के भी अगर समय मिला है तो मैंने कविताएं लिखी हैं और पढ़ी हैं गोष्ठियों में।
अरे वाह! बट आपने कभी छोड़ा नहीं इस चीज़ को कि भई काम आ गया या घर गृहस्थी में मैं व्यस्त हो गया तो मैंने लिख नहीं पाया।
नहीं, हाँ जी,
बट ये जैसे आप संस्था से जुड़े रहे, जैसे भई अभी किसी के यहाँ कवि सम्मेलन है तो मुझे जाना है, मुझे अपनी कविता पढ़नी है। तो ये ये तो हुआ भई कि किसी ने आप पे मतलब ज़बरदस्ती करी, ज़बरदस्ती नहीं बट आपको जाना है तो वो आपका कमिटमेंट है। बट ऐसे एक कवि को अपनी इंस्पिरेशन अपना अ, ये आपको कहाँ से मिलता था कि चलो आज मैं रस श्रृंगार या फिर प्रेम श्रृंगार पे लिखूँगा, बट I आप आज की जो देश की स्थिति है, हालात है, उस पे भी आप अपने विचार व्यक्त करते हैं, उस पे भी आप कविता, गीत, नवगीत लिखते हैं। तो अ, ये आपकी जो इंस्पिरेशन है, आपका जो थॉट है, ये ये कहाँ से आता है?
गोष्ठियों की रचनाएं तो गोष्ठियों की रचनाएं हैं, वो अलग, उनका स्तर अलग होता है एक्चुअली।
जी।
तो उससे इतर, गोष्ठी में पढ़ी जाने वाली रचनाओं से इतर मन को जब कुछ सालता है या मन को कुछ बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है तो उस भावभूमि पे कुछ अलग चीज़ें दिमाग में आती हैं और वो अलग चीज़ें जो दिमाग में आती हैं वो कुलबुलाती रहती हैं जब तक कि कागज़ पर वो अभिव्यक्त न हो जाए शब्दों के माध्यम से, तब तक वो एक कीड़ा जैसा मैंने अंदर काटता रहता है।
अच्छा। जी। <laughs> जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस प्रकार गोष्ठी की रचनाएं तो मैंने जैसे आपको कहा कि भाई चलो भाई वो पढ़ रहा है तो मुझे भी पढ़ना है करके, वो एक जनरलाइज रचनाएं होती थी, वो बहुत जनरलाइज रचनाएं हो जाती थी।
जी। जी, जी।
लेकिन इससे इतर जो मेरा सही मायने में जिस भावभूमि को मैं लेकर लिखता हूँ वो ये गोष्ठियों से परे होती थी।
जी।
और वो मैं रात को सो रहा हूँ तो दिमाग में अचानक एक पंक्ति आई, तो वो पंक्ति मेरे दिमाग में घूम रही है घूम रही है।
अच्छा। अच्छा।
मेरी पत्नी बहुत शिकायत करती थी, रात भर जगे रहते हो, सोते नहीं हो, तो हाँ इस प्रकार से होता था।
<laughs> अच्छा। <laughs>
तो वो पंक्ति मुझे सालतिच रहती थी जब तक कि वो पूरी तरह से अपने स्वरूप को प्रकट करके कागज़ पर नहीं उतर जाए।
जी। वाह!
तो इस तरह के से वो एक अलग धरातल की रचनाएं हो जाती थी और वैसी रचनाएं ही मेरे पास ज़्यादा हैं।
जी।
वो गोष्ठियों की रचनाएं तो चली गई जो गोष्ठियों के साथ में <laughs> तो ये रचनाएं ही अभी मेरे मूल जो अभिव्यक्ति का माध्यम है आजकल, अब वो यही रचनाएं रह गई हैं।
जी। जी। तो आपके अ, दिल के करीब कौन-सी ऐसी रचना है या कौन-सा ऐसा अ, टॉपिक है जिस पे आपको लिखने में बेहद खुशी मिलती थी, आप बिल्कुल डूब जाते थे उसमें? ऐसी कोई कविता, ऐसी कोई रचना आपके पास अगर है तो आप सुनाएँगे प्लीज़?
ज़रूर। मेरे दो मुख्य विषय हैं।
जी।
एक तो मैं श्रृंगार पे लिखता हूँ और दूसरा जो नई कविता ने नई कविता ने जो बाद में नवगीत का रूप धारण कर लिया, तो नवगीत में जो विषमताएं हैं, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक विषमताएं, विडंबनाएं, दुख, तकलीफ, कष्ट, क्लेश, अंतिम व्यक्ति तक पहुंच नहीं पहुंचने वाली जो चीज़ें हैं, वो जो हांट करती हैं, तो वो अभिव्यक्ति के रूप में फिर कविताओं में ढल के आती हैं।
जी। जी। जी, जी। अच्छा।
तो इस तरह से दो पार्ट में है। इसके अलावा एक तीसरा जो मेरा पैशन है लिखने का वो है दोहे। जैसे अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले अपने वार्तालाप में मैंने आपको बताया था कि दोहे एक तीसरा पैशन है जो मैं बहुत मन से लिखता हूँ और बहुत अच्छा लगता है मुझे दोहे लिखना।
अच्छा। जी। अच्छा। <laughs>
हालांकि सनातन छंदों में से आजकल देखिए बहुत कम हो गया, सनातन छंदों में लिखना बहुत ही कम हो गया है।
जी, जी।
दोहे हैं, हरिगीतिका है।
क्योंकि आजकल की जो जनरेशन है, हम भी जब स्कूल में थे तो हमने भी केवल हमारे दिमाग में दोहे मतलब कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, क्योंकि वही हम किताबों में पढ़ते हैं, वही हम सुनते हैं हर जगह।
जी हाँ, जी हाँ। वो जो दोहे होते थे वो दर्शन के दोहे होते थे।
अच्छा।
दर्शन माने सीधा ईश्वर से साक्षात्कार करने वाले, ईश्वर को ये करने वाले।
जी, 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 जी। जी।
लेकिन ये जो दोहे हैं ये दर्शन के नहीं हैं, ये जन दर्शन के हैं।
अच्छा।
ये जन दर्शन के जो हम आप और हम रोज भुगतते हैं, रोज रोज भोगते हैं, जिनसे रोज हम दो चार होते हैं, उन समस्याओं से या उन चीज़ों से जो हमें आकर्षित कर जाती हैं बहुत ज़्यादा।
जी, जी। जी।
किसी का सौंदर्य है, चाहे वो बाग बगीचे का सौंदर्य हो, फूल का सौंदर्य हो, किसी नारी का सौंदर्य हो, किसी झील का सौंदर्य हो, ये जब हमें आकर्षित, मान लीजिए हम शाम को कहीं टहलने चले जा रहे हैं झील के किनारे या नदी के किनारे और चांद उसी समय उग रहा है, अब उस समय देखिए वो भाव जो मन में आएगा उस देख उगते हुए चंदा को देखकर, तो वो जब दोहे के रूप में अभिव्यक्त होता है तो वो एक अलग तरीके से अपना स्वरूप ले लेता है।
जी। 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 अच्छा, ये क्योंकि आप कवि हैं, आप मतलब प्रकृति की सुंदरता में जो खुशी देखते हैं, छोटी-छोटी चीज़ों को जो आप ऑब्ज़र्व करते हैं, इससे अ, आपकी कविताओं पे भी बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। आपका जो आप जो लिखते हैं, दोहे हो गए, गज़ल हो गए, गीत, इससे बहुत एक खूबसूरत सा जो आउटपुट आता है।
जी
<laughs> अ, कुछ सुनाइए ना प्लीज़।
जरूर। ये सनातन छंदों में कई जो हमारे छंद शास्त्र में तो हजारों छंद हैं, हजारों छंद हैं।
अच्छा।
एक कोई छंद शास्त्री ने बताया कि लगभग छियासठ हजार छंद हैं हमारे हिंदी साहित्य में।
उफ़! अच्छा।
हालांकि अपन सबके बारे में जानते नहीं, बहुत कम छंदों पर ही काम होता है, बहुत कम छंदों पर।
जानते नहीं हैं।
आजकल तो खैर लिखना वो भी बंद है, लेकिन जो भी लिखते हैं तो एक पीयूष वर्ष छंद है, उस पर एक प्रकृति का वर्णन देखिए इसमें कि यामिनी की चांद से है संधियां,
जी। अच्छा।
यामिनी की चांद से है संधियां, झील पर आई उतर सब रश्मियां।
अरे वाह!
यामिनी की चांद से है संधियां, झील पर आई उतर सब रश्मियां, फागुनी वातास मद से है भरा, फागुनी वातास मद से है भरा, प्रेम को है प्रेम करने की त्वरा।
जी। अरे वाह!
हो रहा संवाद प्रिय के मौन से, हो रहा संवाद, बोलचाल नहीं है, सिर्फ मौन से बातें हो रही हैं।
वाह! नहीं है, हाँ, मौन से पत हाँ।
हो रहा संवाद प्रिय के मौन से, छंद लिखता आज यह मन कौन से।
आहा!
हाँ।
हो रहा संवाद प्रिय के मौन से, छंद लिखता आज यह मन कौन से, झर रही अनुराग की है निर्झरी, गीत गाती प्रेम के यह शर्वरी।
जी।
शर्वरी माने रात।
जी।
है मिले यह चार पल अभिसार के, बांध ले हम ग्रंथ अपने प्यार के।
वाह!
कौमुदी के शुभ्र इस विस्तार में, बंद हो ले प्रीति के आगार में।
अरे वाह!
रात्रि नीरव किंतु रव से है भरी। रात्रि नीरव है लेकिन फिर भी कोलाहल है, जिसको सन्नाटे का कोलाहल कहा जाता है।
जी, जी। जी, उफ़!
चारों तरफ सन्नाटा है, लेकिन आपके मन के अंदर जो उथल पुथल है ना, वो कोलाहल के रूप में आपके कानों में बज रहा है।
बज रही है, ट्रू।
तो रात्रि नीरव किंतु रव से है भरी, रच रहा यह कौन ऐसी शांबरी। शांबरी माने जादूगरी, इंद्रजाल।
ओह!
रात्रि नीरव किंतु रव से है भरी, रच रहा यह कौन ऐसी शांबरी। है प्रणय का सत्र कुछ भी मत कहो, है प्रणय का सत्र कुछ भी मत कहो, इन पलों को भोर तक कसकर गहो, इन पलों को भोर तक कसकर गहो।
अच्छा। ओह!
जागने दो रात प्रिय सोने न दो, जागने दो रात प्रिय सोने न दो, कुछ करो प्रिय भोर होने ही न दो।
वॉव! अच्छा। <laughs>
जागने दो रात प्रिय सोने न दो, कुछ करो प्रिय भोर ही होने न दो। जानती हूँ स्वप्न है तो क्या हुआ, जान ये सब स्वप्न है, जान पता है मुझे।
हाँ।
जानती हूँ स्वप्न है तो क्या हुआ, मखमली अनुभास ने तो है छुआ, मखमली अनुभास ने तो है छुआ।
ओह! ब्रिलियंट।
तो ये उस झील पर जो चांदनी उतर रही थी, उन चा, उस चांदनी से इम्प्रेस होकर ये सारा गीत रचा, मैंने छंद रचा गया।
जी, जी। जी। सुपर्ब! आपकी जो थॉट प्रोसेस है, एक छोटी-सी चीज़ वो जो झिलमिल अ, चाँद का जो रिफ्लेक्शन है पानी में देखकर ऐसा लगता है कि हज़ारों तारे हैं, वो देखकर आपने इतनी खूबसूरत पंक्तियाँ लिखी हैं और आपकी हिंदी भी बहुत ही ज़बरदस्त है।
या
मतलब इतने अच्छे शुद्ध शब्दों का आपने जो प्रयोग किया है अ, it's amazing, brilliant.
जी धन्यवाद। <laughs> देखिए एक, एक प्रेम गीत पढ़ता हूँ, बहुत सिंपल सा प्रेम गीत है कि तुम मत खोलो मन की पाती, तुम मत खोलो मन की पाती, मैं वैसे ही पढ़ लूँगा।
<chuckles> जी। अरे वाह!
तुम मत खोलो मन की पाती, मैं वैसे ही पढ़ लूँगा, केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा।
अ
तुम मत खोलो मन की पाती, मैं वैसे ही पढ़ लूँगा, केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा। सीख लिया है मैंने पढ़ना इन अधरों की भाषा को, सीख लिया है मैंने पढ़ना इन अधरों की भाषा को, पलकों पर अवगुंठन बनती अलकों की परिभाषा को।
अरे! अरे वाह!
सीख लिया है मैंने पढ़ना इन अधरों की भाषा को, पलकों पर अवगुंठन बनती अलकों की परिभाषा को। मन की सारी बात तुम्हारी आँखों में मैं पढ़ लूँगा, केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा।
क्या बात है!
गजरे की अभिलाषा क्या है, गजरे की अभिलाषा क्या है, क्या है पायल का बजना। गजरे की अभिलाषा क्या है, क्या है पायल का बजना। पाँव महावर का क्या मतलब, क्या कहती है ये कंगना।
अरे वाह!
गजरे की अभिलाषा क्या है, क्या है पायल का बजना। पाँव महावर का क्या मतलब, क्या कहती है ये कंगना। अर्थहीन संकेतों के भी, अर्थहीन संकेतों के भी अर्थों को मैं पढ़ लूँगा, केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा।
उफ़!
अंतिम बंद सुनिए इसका।
जी।
मेरे मन से मौन तुम्हारा करता है कितनी बातें, मेरे मन से मौन तुम्हारा करता है कितनी बातें, बातों बातों में कट जाती है जाने कितनी रातें।
अरे वाह! ओह वाओ!
मेरे मन से मौन तुम्हारा करता है कितनी बातें, बातों बातों में कट जाती न जाने कितनी रातें। गीत हवा ने तुम पर क्या, गीत हवा ने तुम पर क्या लिख डाला है मैं पढ़ लूँगा, <laughs> केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा। तुम मत खोलो मन की पाती मैं वैसे ही पढ़ लूँगा, केवल परस तुम्हारा पाकर अक्षर अक्षर गढ़ लूँगा। तो ये प्रेम का एक गीत था।
सुपर्ब, सुपर्ब! जी।
तो
आपकी कविताओं से एक चीज़ बहुत उभर कर ये आती है कि आपको अ, शब्दों की शायद इतनी ज़रूरत नहीं है, आप दिल के मौन से अपने मन की जो शांति है, वही आप इतने कम शब्दों में उतार कर अ, बहुत-बहुत ज़्यादा कुछ कह जाते हैं।
नहीं है
तो बहुत ही
नहीं, यहाँ मैं आपको थोड़ा सा टोकूंगा। शब्दों की तो मुझे बहुत ज़रूरत पड़ती है। <laughs> मैं तो शब्दों के पीछे डंडा लेकर पड़ा रहता हूँ।
अच्छा।
<laughs> क्योंकि कई बार मुझे वांछित शब्द नहीं मिलते हैं, तो नहीं मिलते हैं तो मेरी गाड़ी वहीं अटक भी जाती है, और इतनी बुरी तरह से अटकती है, घंटों में, दिनों में नहीं, हफ्तों हफ्तों तक अटक जाती है फिर।
जी। अच्छा। अच्छा।
और वो गीत जो है ना, बहुत समय के बाद कहीं जाके फिर पूरा होता है, जब मेरे को वांछित शब्द मिल जाता है।
मिल जाता है, ट्रू।
तो इस प्रकार से वो एक जर्नी, एक ब्रेक जर्नी इसी आ जाती है उस समय।
हाँ, कभी-कभी वो राइटर्स ब्लॉक भी हो जाता है तो जी, जी।
हाँ, yes, that that is block, वही।
अपनी रचना, अपने शब्द आपकी आवाज़ में सुनने में शायद बहुत अच्छा लग रहा है।
अगर आप चाहें तो एक नवगीत और मैं प्रस्तुत करता हूँ, देखिए।
बिल्कुल।
ये उनके लिए है। आपने देखा होगा अक्सर शहरों में और बस्तियों में एक कचरा बीनती महिलाएं एक बोरा टांग लेती हैं और दिन भर कचरे को हिलाती लुलाती, पता नहीं क्या बीन बीन के अपने उसमें डालती हैं भूख शांत करने के लिए शाम तक।
जी। हाँ। जी, जी।
तो ये उनको देखकर एक चित्र उभरा था मेरे मन में, तो मैंने ये कुछ पंक्तियाँ लिखी थी उसी समय।
जी।
मई का महीना था, धूप एकदम कड़क धूप, भयंकर धूप, और दोपहर के करीब एक डेढ़ बजे का समय और पाँव जल रहे हैं इतने बुरी तरह से कि क्या कहा जाए।
ओह! कड़कती धूप। जी।
उस हालत में वो कचरा बीन रही हैं।
बीन रही है।
तो धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई, धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई।
अच्छा।
ये मतलब वो पहली पंक्ति बंद है जो मेरे को उस दृश्य को देखने, सूरज की गर्मी को देखने बाद दिमाग में आया कि धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई।
अच्छा।
भिनसारे से ये उंगलियां कूड़ा काट रही हैं, सवेरे से भिनसारे से ये उंगलियां कूड़ा काट रही हैं, कभी भूख की कभी प्यास की उजरत छांट रही हैं।
हुँ। ओह!
भिनसारे से ये उंगलियां कूड़ा काट रही हैं, कभी भूख की कभी प्यास की उजरत छांट रही हैं। बंजारे ये पांव खोजते पल भर की अमराई, धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई। भूखी आंतों के विप्लव से पग डगमग होते हैं। इतना भयंकर भूख है, पैर पड़ नहीं रहे हैं ठीक से जमीन पे।
अच्छा, भूखे।
भूखी आंतों के विप्लव से पग डगमग होते हैं, और फेफड़े जिंदा सांसों की लाशें ढोते हैं, और फेफड़े जिंदा सांसों की लाशें ढोते हैं।
उफ़!
पता नहीं है कहाँ खो गई अपनी ही परछाई, धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई। धूप में दोपहर के समय में अपनी परछाई दिखती नहीं है ना अपने को।
बाप रे! जी, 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 बिल्कुल।
दिन उगते ही उम्मीदों के पर्वत तन जा, सवेरा होता है तो उनको लगता है शाम तक अच्छा खासा अपन कुछ मैंने बटोर लेंगे, बिक जाएगा तो अच्छा शाम अच्छी हो जाएगी, रात अच्छी हो जाएगी।
हाँ।
ये उम्मीदों के पर्वत ही हैं जो तने रहते हैं बस।
जी।
तो दिन उगते ही उम्मीदों के पर्वत तन जाते हैं, सांझ ढले तक सब जाकर मिट्टी में मिल जाते हैं।
अय्यो!
दिन उगते ही उम्मीदों के पर्वत तन जाते हैं, सांझ ढले तक सब जाकर मिट्टी में मिल जाते हैं। क्या जाने किस ढेर छुपी वो सुख की छोटी राई, धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई। कहते हैं सब चांद सितारे तुमने नाप लिए हैं, अमीरों को कहा जा रहा है, वो बोल रही है मतलब।
हुँ।
कहते हैं सब चांद सितारे तुमने नाप लिए हैं, अपनी विरुदावली के लाखों पन्ने छाप लिए हैं। छोड़ो शायद फिर कूड़े ने है आवाज लगाई, छोड़ो शायद फिर कूड़े ने है आवाज लगाई, धूप निगोड़ी तोड़ रही है डगर डगर अंगड़ाई।
ओम।
तो ये ये जनवादी <laughs>
बाप रे! ये वाली कविता तो बहुत ही <laughs> मतलब आज की जो हालात है, एक इंसान के अंतर्मन की उसकी जो हलचल है उसके अंदर, उनकी जो निराशा है, उनका जो दुख है, हालांकि उनकी ज़िंदगी की ये जो जद्दोजहद है, ये सब का सारांश आपने ये जो नवगीत में उतारा है, बहुत ही खूबसूरत है।
जी हाँ, हाँ। जी।
मतलब ऐसे सुन के <laughs>
धन्यवाद। तो ये इस प्रकार की जो रचनाएं हैं, माने इस तरह से जो भी आती हैं, ये नवगीतों की श्रेणी में ये रचनाएं आती हैं।
जी।
तो वैसे ही मैंने आपको जैसे बताया, कुछ श्रृंगार की रचनाएं, कुछ इस तरह से गीत, नवगीत, कुछ गीत भी हैं मेरे भी, जो मैंने क्या कहना चाहिए कि अपने रोज़ के ज़िंदगी से सरोकार रखते हुए कुछ गीत, आम ज़िंदगी से सरोकार रखते गीत हैं, फिर नवगीत हैं, इस प्रकार से ये चल रहा है सिलसिला लिखने लिखाने का।
जी। जी। जी, जी। जी। <laughs> अम, हम अभी बात कर रहे हैं चमेली में सत्यप्रसन्ना राव जी से। उन्होंने अभी बहुत से खूबसूरत कविताएं और नवगीत सुनाए हमें। अ, उनका ये जो एक्सपीरियंस रहा है ज़िंदगी की छोटी-छोटी चीज़ों को ऑब्ज़र्व करके उन्हें कागज़ पे उतारने का, कलम से उसकी एक मुलाकात कराने का, ये एक बहुत ही खूबसूरत जर्नी रही है, बहुत ही खूबसूरत उनका सफ़र रहा है। कहीं मत जाइएगा, ये बहुत ही खूबसूरत सी खूबसूरत से दोहे लिखते हैं, गज़ल लिखते हैं। बस एक छोटे से ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं चमेली में और अपनी ये वार्तालाप उनके साथ बनाए रखते हैं। कहीं मत जाइएगा, will be right back. आप सबका स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी की इस हिंदी प्रोग्राम चमेली की प्रस्तुति में। आपने पहले ये बोला था कि आप स्वयं के लिए लिखना चाहते थे, आपको लिखने में और आपको हाँ, फिर किताब लिखने की आपकी ये जो जर्नी है, ये ये किस तरह से शुरू हुई और आपने कितनी सारी किताबें लिखी हैं, कितना आपने प्रकाशन किया है, वो भी हमें बताइए।
स्वांतः सुखाय। जहाँ तक किताबों की छपने की या रचनाओं की छपने की बात है, तो मेरे मन में कभी ये नहीं आता था कि मुझे अपनी रचनाएं छपानी भी चाहिए करके।
जी। अच्छा। <laughs>
तो मैं लिखता था गोष्ठियों में और मित्रों के साथ साझा हो जाती थी, सुनाते थे, सराहना मिलती थी, बस वहीं तक सीमित होता था।
जी।
कभी दिमाग में, हालांकि लोग कहा करते थे मुझसे, गोष्ठियों में भी कहते थे, अन्यथा भी कहते थे कि यार इतना अच्छा लिखते हो फिर क्यों छपाते क्यों नहीं हो, ऐसा वैसा भेजा करो, छपाया करो।
जी। जी।
लेकिन वो पता नहीं किसी न किसी वजह से मुझसे कभी ये नहीं हुआ कि मैं अपने से रचनाएं संपादक जी को भेज दूं किसी पत्रिका के या किसी इसके कि और उनसे निवेदन करूं कि आदरणीय इसको छापिए करके, तो ऐसा कभी हो नहीं पाया।
जी। जी।
फिर कुछ ऐसा सिलसिला हुआ कि कुछ मित्रों ने ज़बरदस्ती मुझसे रचनाएँ ली और बोले तुम तो करोगे नहीं तो हम ही भेजते हैं बोले।
अच्छा।
तो इस प्रकार से उन्होंने प्रारंभ किया, कुछ रचनाएं मेरी भेजी, कुछ छपी, कुछ नहीं भी छपी।
जी।
तो जो छपी तो उसको फिर व्यापक रूप से प्रसारित हुई, प्रचलित हुई और वहाँ से थोड़ा-थोड़ा फिर छपने का सिलसिला शुरू हुआ। बाद में कुछ मित्रों का ऐसा आग्रह रहा कि भाई आप हैं और भी कई लोग हैं बहुत अच्छा जो लिख रहे हैं, तो इनके चार पांच लोगों का एक ठो क्यों नहीं सम्मिलित संग्रह, ऐसे तो आप छपा नहीं रहे हो अपना अकेले का, तो चलो सम्मिलित रूप से तो छपवा सकते हो, उसमें क्या दिक्कत है बोले।
जी। जी। <laughs> जी।
उन्होंने कहा हाँ उसमें ऐसा कोई दिक्कत नहीं, अगर चार पांच लोग और जुड़ते हैं तो कर सकते हैं ऐसा प्रयास।
जी।
तो उस तरह से उन्होंने बोला ठीक है आप अपनी बीस रचनाएं भेजिए, हम बीस बीस और चार लोगों से इकट्ठा करते हैं, ऐसा करके अस्सी या सौ रचनाओं की एक पुस्तक बन जाएगी।
जी। जी।
ठीक है, भेज दी। इस प्रकार से बीस रचनाएं भेज दी और भी कलेक्ट हो गई बीस रचनाएं, एक पुस्तक आ गई। इस प्रकार से जैसे ये आसमां दूर नहीं एक संग्रह है, इसमें कई लोग हैं, उनमें मैं भी शामिल हूँ।
अच्छा। जी।
पांच पन्ने मुझे भी इसमें अलॉटेड है, जिसमें पांच पन्ने में मेरी रचनाएं हैं।
<laughs> बट आपको लिखना चाहिए, आपको अपनी अपने जो विचार है, अपने जो गीत, नवगीत, आपको प्रकाशन करना चाहिए, दो वजह से। क्योंकि एक तो आपकी जो विचारधारा है, आपकी जो हिंदी है, आपकी जो सोचने का ढंग है, वो आज की पीढ़ी को बहुत ही झकझोरने वाली है।
जी।
तो ये बहुत ही ज़रूरी है कि हमें एक वेकअप कॉल मिले, हमें ऐसे शब्दों के साथ उनके जो मायने समझने का एक मौका मिले आपकी कविताओं और आपके नवगीत के थ्रू। दूसरा ये कि आप जिस तरह से पढ़ते थे, जो आपने जो किताबें पढ़ी हैं, आपने जो कवि और कवित्रियों के कविताएं पढ़ी हैं, वैसे आगे की भी जो पीढ़ी है वो आपकी कविता पढ़ के हो सकता है कोई एक सत्यप्रसन्ना राव कहीं हमारे ऑडियंस में आज है और आपको देख रहा है, तो आपके आपकी कविताओं से, आपकी इस किताबों से किसी ना किसी को कहीं ना कहीं एक छूने का आपको जो मौका मिलेगा, वो एक बहुत ही आपके लिए भी और हमारे बच्चों के लिए भी एक इंस्पिरेशन रहेगा।
<laughs> नहीं, अब यह सिलसिला चूँकि आरंभ हो गया है छपने छपाने का, तो अब चालू है अभी, तो अब देखते हैं ईश्वर क्या, ईश्वर को क्या मंजूर है और कैसे होता है आगे।
जी। जी। जी।
प्रयास तो रहेगा कि अब ये सिलसिला चलता रहे, छपेंगी और पुस्तकें भी आएंगी।
जी जी।
और एक दोहा संग्रह निकालने का मन है, इसके पीछे भी मित्रों ने बहुत पीछे पड़े हुए हैं मेरे कि आप दोहा संग्रह निकालिए, आपके बहुत सारे दोहे हो गए हैं अब।
जी। जी। जी।
हैं मेरे पास तकरीबन एक हज़ार के आसपास तो दोहे हैं।
एक हज़ार?
जी हाँ। <laughs> तो लेकिन उसमें से छपे शायद मुश्किल से पचास या साठ दोहे छपे होंगे।
वाओ! दोहे से मुझे ये भी याद आया कि आपको काफ़ी सम्मानित भी किया गया है।
जी हाँ।
दोहे का आपको हाँ, दोहा शिरोमणि का भी आपको टाइटल मिला है।
दोहा शिरोमणि कहा गया है। <laughs> मिला है।
ये बहुत ही अपने आप में एक अमेजिंग अचीवमेंट है।
जी हाँ।
तो और आपकी एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ ये भी है कि आप ज़्यादा करके हिंदी का ही प्रयोग करते हैं, चाहे वो गज़ल हो, चाहे वो दोहे हो, चाहे आपकी कोई भी लेखनी हो।
जी।
तो दोहे आपकी, आपको जिस तरह से सम्मानित किया गया है, पुरस्कृत किया गया है, उसके बारे में भी हमें बताइए।
हमारी ऑडियंस के लिए ये एक इंस्पिरेशन रहेगा।
तो सबसे पहला सम्मान जो मुझे मिला था, छत्तीसगढ़ में एक साहित्यिक नगरी है,
जी। अच्छा।
इसको बल्कि साहित्य की राजधानी कहा जाता है छत्तीसगढ़ में उसको।
अच्छा।
ये कोरबा से करीब 40 किलोमीटर दूर जांजगीर करके एक आजकल जिला है ये, पहले तहसील होता था, आजकल जिला हो गया है।
अच्छा।
तो वहाँ पर एक ठाकुर बैरिस्टर छेदीलाल करके बहुत प्रसिद्ध अधिवक्ता हुए थे वहाँ पे।
जी।
उनकी स्मृति में एक सम्मान का हर साल वहाँ पे आयोजित किया जाता है, जिसमें एक हज़ार एक रुपया शाल श्रीफल इस तरीके से दिया जाता है एक श्रेष्ठ कवि को।
जी।
वारासिवनी में एक अंतरा शब्द शक्ति करके एक संस्था है,
जी।
तो प्रीति सुराना करके, डॉक्टर प्रीति सुराना उसको चलाती हैं।
जी।
तो उनसे भी मैं सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़ा था, तो उनके आग्रह पर वहाँ भी एक संकलन छपा था, साझा संकलन छपा था।
जी। जी।
तो वहाँ पर मैं सम्मानित हुआ था श्रेष्ठ रचनाओं के लिए, अंतरा शब्द शक्ति सम्मान प्राप्त हुआ था वहाँ पे।
अच्छा।
फिर कोरबा में दो तीन साहित्यिक संस्थाओं ने मुझे सम्मानित किया, जिसमें साहित्य श्री सम्मान, सृजन साहित्य सम्मान, निखिल शिखर सम्मान ये प्राप्त हुए थे वहाँ पे।
जी। अरे वाह!
फिर हैदराबाद में ही मुझे कवि कोविद सम्मान दिया गया, हैदराबाद से मिला।
अच्छा।
काव्य भूषण सम्मान भी हैदराबाद से ही मुझे प्राप्त हुआ है।
जी।
अभी हाल में दो महीने पहले जबलपुर में वहाँ एक पाथेय सृजन संस्था है, जिसने मुझे सम्मानित किया पाथेय सृजन श्री अलंकरण से, ये जबलपुर में हुआ।
अच्छा। अरे वाह!
इस प्रकार से छोटे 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 कुछ <laughs> उपलब्धियां हैं जो <laughs>
छोटी-छोटी नहीं, आपकी जो वाणी है, आपकी ये जो शब्द हैं, वो देश भर में लोग सुन रहे हैं, उसकी प्रशंसा कर रहे हैं, सराहना कर रहे हैं। तो ये अ, आपको भी काफ़ी मोटिवेटेड रखता होगा। घर का आपका जो अ, माहौल है वो भी काफ़ी मतलब पॉजिटिव है क्योंकि मैंने सुना है कि आप ये जो लिखते हैं, आपके शब्दों की जो ताकत है, वो आपकी बेटी तक भी अ, पहुँची है, वो भी काफ़ी खूबसूरत लिखती हैं।
हाँ। <laughs> जी हाँ,
I think घर में ये आपकी जुगलबंदी अ, चलती रहती होगी।
हाँ, ये चलती रहती है क्योंकि मेरी रचनाओं की प्रथम श्रोता मेरी पत्नी है असली में, तो वो सबसे पहले तो वो सुन लेती हैं, उसके बाद इसका नंबर <laughs> आता है।
जी। अच्छा। जी।
और ये जब भी अपनी कोई रचना लिखती है या ये करती है तो मुझे ज़रूर दिखाती है कि इसमें क्या एडिट करना है या क्या करना है थोड़ा सा, तो वो नोक पलक संवारने का काम मुझे सौंपती है ये अक्सर।
जी। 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 <chuckles>
और उसकी रचनाएँ बहुत छपती हैं, उसकी लघु कथाएँ और कहानियाँ जो हैं वो बहुत छपती हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है।
जी। अच्छा।
और मेरा तो ये चल ही रहा है जो चल रहा है सिलसिला, जैसा कि मैंने पहले भी कहा है।
जी, जी। आपका सफ़र अभी भी कायम है और बहुत आगे तक जाएगा।
जी हाँ, ये
<chuckles> जी।
ईश्वर करे जाए ज़रूर। आप सबकी दुआएं, आप सबके आशीर्वाद अगर इसी तरह से प्राप्त होते रहें तो निश्चित रूप से चलेगा ऐसा।
जी, जी, जी। तो ये दोहा शिरोमणि किसने बोला आपको? किसने आपको ये अ, टाइटल दिया?
ये मुरादाबाद में एक संस्था है, तो वहाँ पर डॉक्टर राकेश सक्सेना एक संस्था चलाते हैं, अखिल भारतीय स्तर पर चलती है वो।
अच्छा। ओके। अच्छा।
हाँ, तो वहाँ पर एक उन्होंने आयोजन किया था कि सारे देश के रचनाकारों से जो दोहा लिखते हैं, मतलब उनसे दोहे आमंत्रित किए जाएं, उनके एक संकलन छपे।
जी। अच्छा।
तो इस प्रकार से मुझसे दोहे आमंत्रित किए गए थे, पच्चीस दोहे आमंत्रित किए गए थे मुझसे भी, और भी अन्य दोहाकारों से दोहे आमंत्रित किए गए थे, और एक संग्रह छपा था।
जी। अच्छा।
दोहा दोहों का। तो उन दोहों के संग्रहों संग्रह में मतलब मेरे दोहों को श्रेष्ठ आंका गया था उसमें।
अरे वाह!
तो और उस प्रकार से वहाँ पर एक दोहा शिरोमणि का एक विरुद्ध मुझे प्रदान किया गया था। हालांकि मैं जा नहीं पाया था उस विरुद्ध को लेने के लिए, तो उन्हें बाई पोस्ट मुझे प्रेषित कर दिया था मेडल, उसका मोमेंटो और सर्टिफिकेट वगैरह।
अच्छा। जी, जी, जी।
तो इस प्रकार से दोहा शिरोमणि का विरुद्ध वहाँ से मुझे प्राप्त हुआ था।
वाओ! पर ये मतलब देश भर के सारे जो अ, दोहाकार हैं उनमें आपका सर्वश्रेष्ठ रहा है।
हाँ, अखिल भारतीय स्तर, अखिल भारतीय स्तर पे।
वाओ! फैंटास्टिक। तो इसी बात पे अब आगे मैं नहीं बढ़ूँगी जब तक आप मुझे दोहे नहीं सुनाएँगे।
अच्छा अच्छा।
<laughs>
आनन सारा काम सर, आनन सारा काम शर, मधुरिम अधर रसाल। आनन सारा काम शर, मधुरिम अधर रसाल। कुंदन वर्णी देह है, भृंग वल्लभागाल तुम्हारे, भृंग वल्लभागाल।
वाह!
अलता रंजित पाँव में नूपुर की झनकार, अलता रंजित पाँव में नूपुर की झंकार। चितवन प्रेषित कर रही आमंत्रण का तार, प्रियतमे आमंत्रण का तार।
वाओ!
अलके नागिन लग रही, पलक लग रहे सीप। अलके नागिन लग रही, पलक लग रहे सीप। सुभग अधर द्वय लग रहे मकरंदों के दीप, प्रियतमे मकरंदों के दीप। संवादित थे दृगयुगल, संवादित थे दृगयुगल, किंतु मौन थे ओष्ठ। सिर्फ आंखों से बात हो रही है, ओंठ नहीं हिल रहे हैं।
अच्छा।
संवादित थे दृगयुगल, किंतु मौन थे ओष्ठ। अब भी है अनुहार यह अंकित हृदय प्रकोष्ठ, प्रियतमे अंतिम अंकित हृदय प्रकोष्ठ। तुम प्रियता का दे रही मदिरल मधुमकरंद। यहाँ अनुप्रास देखिएगा कि तुम प्रियता का दे रही मदिरल मधुमकरंद।
जी।
अलिमन मातल प्रणय के गाता निश दिन छंद प्रियतमे, गाता निश दिन छंद।
ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल।
तो ये कुछ इस, इस प्रकार के दोहे हैं।
<laughs> आप अपने शब्द तो लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, बट उसी भाषा में जो वो समझे।
जी हाँ।
तो ये एक प्रोग्रेशन है, ये एक मैच्योरिटी है एज अ राइटर आपकी, ये बहुत ही सराहनीय है।
दूसरा कुछ जैसे अभी हमारी मैंने पर्यावरण की जो परिस्थिति है दिन पर दिन बिगड़ती जा रही है, प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, नदियां सूख जा रही हैं, जंगल ख़त्म होते चले जा रहे हैं।
जी। ग्लोबल वार्मिंग। जी जी जी।
तो इस प्रकार से हमारी जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो दिन पर दिन छींचता चला जा रहा है। तो कुछ दोहे मैंने जैसे उस पर लिखे थे, इसमें भी देखिएगा आप जो प्रतीकों का जिन्हें प्रयोग किया है, बिंबों का जो प्रयोग हुआ है वो थोड़ा सा अलग तरीके से है कि एनाकोंडा हो गया जो बरसाती व्याल, व्याल माने सांप,
जी जी। अच्छा। ओह! अच्छा। अच्छा।
एनाकोंडा हो गया जो बरसाती ब्याल, इस निदाग ने कर दिया यही नदी का हाल। निदाग बोलते हैं जेठ महीने को, धूप को, निदाग माने जेठ, गर्मी, ग्रीष्म।
अच्छा।
तो उसने नदी का यह हाल कर दिया है कि नदी जो है बरसाती सांप जैसी हो गई, जबकि पहले एनाकोंडा जैसी थी, इतनी विशाल थी, लेकिन इस धूप ने और पर्यावरण की गर्मी ने, गर्मी क्यों पड़ रही, global warming, this is all because of global warming.
ओह! अच्छा। इस गर्मी ने ओवरऑल, हाँ। ji ji ji.
इस ग्लोबल वार्मिंग ने रादर कहना चाहिए कि नदी को सिकोड़ दिया है, एक बरसाती सांप बना दिया है, जबकि वो पहले एनाकोंडा जैसी विशाल थी।
जी। सूख करके, हाँ, छोटा कर दिया है। जी। एनाकोंडा थी। जी जी।
पानी पानी हो रहा लज्जा से है ताल तालाब, पानी पानी हो रहा लज्जा से है ताल, चुल्लू भर पानी नहीं नग्न पड़ी है खाल।
ओह! उफ।
हाय हाय करने लगे पोखर में मंडूक, पोखर छोटे गड्ढे जो होते हैं उसमें मंडूक माने मेंढक।
जी जी। मेंढक, हाँ।
हाय हाय करने लगे पोखर में मंडूक, तान रहा रवि पंख में दो नाली बंदूक। कीचड़ में भी सूर्य का तेज इतना ज्यादा है कि छटपटा जा रहे हैं वो लोग, दो नाली बंदूक तान के बैठा है सूरज।
और <laughs>
तान रहा रवि पंख में दो नाली बंदूक, और दिवस रैन यह व्यवस्था हमें रही है छील, सूख गई कब से यहाँ संवेदन की झील, सूख गई कब से यहाँ संवेदन की झील।
संवेदन।
और झरना था पर झर नहीं पाए अश्रु असीर, आंखों से आंसू को गिरना था लेकिन गिर नहीं पा रहे हैं, यह परिस्थिति है।
बाप रे!
झरना था पर झर नहीं पाए अश्रु असीर, हथकड़ियों से बद्ध थी इस अंतस की पीर। दर्द जो है वो अंदर हथकड़ियों से बंद था तो छलक ही नहीं पा रहा है।
बंधा हुआ है। जी जी जी।
इस तरीके से मतलब पीड़ा इतनी गहन है, घनीभूत हो गई है, कंडेंस हो गई है कि हाँ हम अपने दुख को, अपने तकलीफ को हाँ व्यक्त नहीं हो पा रहे, आंखों से आंसू तक नहीं गिर रहे हैं, ये परिस्थिति हो गई है।
जी। हम व्यक्त भी नहीं कर पा रहे। आप जो बोल रहे हो ना, संवेदन की भी जो हमारी खत्म हो जी जी।
तो ये इस तरीके से इन दोहों का मतलब स्वर।
बाप रे! बहुत ही आपके शब्द मतलब इतने इतने कम शब्दों में इतनी बड़ी विचारधारा को आपने व्यक्त कर दिया और बहुत ही टू the point ऐसे चुभने वाली जो वो है आपकी, इट्स बहुत ही खूबसूरत है, ये आज की जनरेशन को पढ़ना चाहिए। तो अ, अब मतलब क्यों चूँकि हम अ, मुझे ऐसा पता ही नहीं चला हम कितनी देर से बात कर रहे हैं, आपने इतनी अ, सारी कविताएँ सुनाई, इतने सारे नवगीत दोहे सुनाए, तो पता ही नहीं चला समय कैसे निकल गया।
जी।
बट आप हमारी जो ऑडियंस है, हमारे जो आज की यंगर जनरेशन है, अ, जो उन्हें प्रॉब्लम्स के बारे में पता तो है, चाहे वो भूख से रिलेटेड हो, चाहे वो अ, कूड़ा करकट उठाने वाले जो बिलो पॉवर्टी लाइन के लोग हों, उन्हें देखते हैं बट अपनी गाड़ियों में निकल जाते हैं, क्योंकि आज की जनरेशन के पास समय नहीं है।
हाँ। निकल जाते हैं। समय नहीं है, समय से बड़ी बात संवेदना नहीं है। समय तो नहीं है, वो एक अपनी जगह है, लेकिन उसके साथ साथ हमारी संवेदना शून्य, हम संवेदन शून्य हो जा रहे हैं दिन पर दिन, हम और हमारी संवेदना खत्म होती चली जा रही है।
<laughs> जी, जी। जी।
ठीक है, हमको क्या, ये ये वाली मनस्थिति है, हमको क्या, आदमी अगर एक्सीडेंट से वहाँ पड़ा भी है तो हम बाजू से निकल जाएंगे या वीडियो बनाने लगेंगे, लेकिन ये नहीं कि हम उसकी मदद करें।
जी, ये वाली फीलिंग है, बिल्कुल। जी।
तो इस प्रकार से मैंने हमारे जो सोचने का ढंग है, नज़रिया है, वो दिन पर दिन बदलता चला जा रहा है।
जी।
या तो हम अति विद्रोही हो रहे हैं अपने आप से, या फिर हम अपने आप को इतना सरेंडर कर चुके हैं परिस्थितियों के आगे कि हमको कुछ
शायद हमारी ज़िंदगी की प्रायोरिटीज़ अब अलग हो गई हैं।
अलग हो गई हैं, प्रायोरिटीज़ अलग हो गई हैं, और हमने अपने आप को परखने का नज़रिया ही बदल लिया है।
तो जी। जी, जी, जी।
पहले जो होता था कि आपसी प्रेम, आपसी सौहार्द, आपसी सद्भाव, ये सब होते थे, आपसी चिंता होती थी एक दूसरे के प्रति होती, भले वो अनजाना हो, लेकिन उसके प्रति मन में एक भाव रहता था कि नहीं यार ये बेचारा कष्ट में है, थोड़ा इसकी मदद कर दीजिए।
जी।
लेकिन अब वो चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, धीरे धीरे समाज से तिरोहित होती चली जा रही हैं।
तभी आप जैसे कवियों की भी ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि ऐसी कविताएँ आप सोशल मीडिया पे लाएँ और आज की जनरेशन से उन्हें आगाह कराएँ, अ, क्योंकि ये शब्द इंसान को सोचने पर मजबूर करते हैं।
जी जरूर।
अ, आज की जो सामाजिक स्थिति है उस पे आपका ये जो नज़रिया है, आपकी ये जो विचारधारा है, वो हमें सोचने पर मजबूर करेगा। वो हमें, चलो सारी जनता नहीं बट कुछ में तो वो चेंज आने की आशंका
हाँ, अगर ऐसा कुछ हुआ तो निश्चित रूप से लेखक के रूप में, कवि के रूप में तो बहुत बड़ी बात होगी, और मैं अपने आप को धन्य मानूंगा अगर ऐसे एक भी व्यक्ति, एक भी बंदा अगर इससे इंस्पायर होता है, एक भी बंदा अगर प्रेरित होता है और जन से जुड़ने की का प्रयास करता है, तो मैं अपने लेखन को, अपने आप को धन्य मानूंगा, यही कह सकता हूँ।
बहुत बड़ी जीत है आपकी। जी, जी। <laughs> जी, जी। जी, जी, जी। जी।
और मैं नए लोगों से जो नए लिखना चाहते हैं या इस क्षेत्र में आगे आना चाहते हैं, उनसे भी यही निवेदन है कि अपने आसपास को देखिए, परखिए उसको, समझिए उसको, उसकी संवेदना को, उसके दर्द को महसूस कीजिए और उसके बाद अपने आप को अभिव्यक्त करने का प्रयास कीजिए, चाहे किसी रूप में, गीत में हो, कविता में हो, अकविता में हो, तो अतुकांत हो, किसी में तो आप अपने आप को अभिव्यक्त कीजिए ताकि वो आपकी का दर्द जो है दूसरे तक भी पहुँचे कि आप इसको महसूस कर रहे हैं, दूसरे तक वो चीज़ पहुँचनी चाहिए।
जी। जी। जी, जी। जी।
ये जो संप्रेषणहीनता हो रही है ना, ये बहुत कष्टदायक है। इस संप्रेषणहीनता को ख़त्म करना जरूरी है, हमें संप्रेषित होने की आवश्यकता है, चाहे किसी भी रूप में हो।
जी। और लिखने की भी आदत होनी चाहिए।
हाँ, लिखने की आदत होनी चाहिए। अब आजकल लिखना तो बंद ही हो गया है लोगों का।
संवे हाँ। <laughs> जी। तो आ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे साथ दूरदर्शन के इस प्रोग्राम में आए, हमारे साथ स्टूडियो में चमेली प्रोग्राम में आप जुड़े, अपनी कविताएं सुनाई, आपके नवगीत सुनाए, आपके दोहों से हमें आगाह कराया, अपनी किताबों के बारे में हमें बताया और आपकी जो विचारधारा है, आपकी जो थॉट्स हैं, उससे हमें बहुत ही खूबसूरती से जोड़ा और समय कैसे निकल गया हमें पता ही नहीं चला।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका जी, बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद आपका।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज सत्यप्रसन्न राव जी हमारे साथ स्टूडियो में थे, उन्होंने बहुत सारी हमसे खूबसूरत सी बातें की, बहुत मज़ा आया उनके साथ बात करके। चमेली के इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेचा आपसे विदा लेती हूँ। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में।